Hi friends, welcome to Fatima Papa's kitchen. आज का रेसिपी है कि अदरक की चटनी। ये चटनी को अपन इडली के साथ, डोसों के साथ, हर नाश्ते से भी साइड चटनी के जैसा अपन यूज़ करते हैं। एकदम होटल स्टाइल। होटल होटल में कैसी मिलती है जैसी एज इट इज़ आप लोग को बताती हूँ विथ मेजर के साथ। देख लीजिए, एक मेजरिंग लीजिए, आप लोग को बताने के लिए मैं ऐसा दिखा रही हूँ, तो एज इट इज़ फॉलो कर लीजिए। एक अपन बाउल को रख के, वो बाउल का वेट भी रहता है ना, इसलिए उस ज़ीरो तक आने तक वेट करिए। ज़ीरो तक लाए बाद अपन इसमें ऐड करते हैं। तो पूरे हंड्रेड हंड्रेड ग्राम्स लेना है। एक अपन इमली टैमरिन हंड्रेड ग्राम्स, देख लीजिए करेक्ट मेजर्स आप लोग को बताने के लिए मैं यहाँ पे मेजरिंग का इस्तेमाल करती हूँ। तो देख लीजिए करेक्ट हंड्रेड ग्राम्स आए तक अपन इमली को डाल दे के, ये हंड्रेड ग्राम्स इमली हुए बाद अपन इसको साइड में रख देना है। इमली हंड्रेड ग्राम्स और एज इट इज़ दूसरे कप को भी रख के ज़ीरो तक आए तक रख लीजिए, क्योंकि अपने को वो बाउल का वेट भी आता है, इसलिए जी बाउल को रख के ज़ीरो पे लाना है। ज़ीरो पे लाए बाद अपन इसमें डालते हैं जागरी गुड़, ये भी हंड्रेड ग्राम्स लीजिए, गुड़ हंड्रेड ग्राम्स। और अब रखते हैं दूसरा कप भी रख के उसको भी ज़ीरो तक करके उसको भी अपन हंड्रेड ग्राम्स सूखे रेड चिल्लीस, सूखे लाल मिर्चा भी हंड्रेड ग्राम्स लेते हैं। और दूसरे कप को लेकर अपन उसको भी ज़ीरो तक आए बाद अपन इसमें ऐड करते हैं हंड्रेड ग्राम्स अदरक, अदरक, रेड चिल्लीस, टैमरिन, जागरी और ऑयल को ये पूरे भी इक्वल रेशियो में रहते हैं, हंड्रेड हंड्रेड ग्राम्स। तो देख लीजिए थोड़ा कम ज़्यादा हो रहा तो उसको एडजस्ट करते हुए एक करेक्ट हंड्रेड ग्राम्स ली हूँ मैं यहाँ पे। हंड्रेड ग्राम्स को लेके इसको भी साइड में रख दीजिए। कम ज़्यादा हो रहा था इसलिए मैं उसको एडजस्ट करते हुए हंड्रेड ग्राम्स पे लाई हूँ। इसको भी साइड में रख दे के अब अपन इसको भी दूसरा बाउल को लेके उसको भी ज़ीरो तक लगा के अब अपन इसमें हंड्रेड ग्राम्स ऑयल, ऑयल को भी हंड्रेड ग्राम्स लेना है।
देखिए इस तरह हंड्रेड ग्राम्स के आए बाद इसको भी साइड में रख दीजिए। अब अब इसमें चाहिए एक 10 से 15 लहसुन के कलियाँ, एक टीस्पून मेथी पाउडर, पाँच टीस्पून धनिया पाउडर और टेस्ट के मुताबिक नमक और वन टीस्पून ज़ीरा पाउडर। ये अपने को होने हैं से ingredients. अब अपन इसको टैमरिंड को अच्छा सा साफ़ धो लेकर एक बाउल में भीगने के लिए थोड़ा सा पानी डालकर भीगा, भीगने के लिए साइड में रख दीजिए। साइड में रख दिए बाद अपन अदरक को पूरा अच्छा सा पील कर लेके पूरा ऊपर का छीलटा निकाल के छोटे छोटे टुकड़ों में करना है। देखिए इस तरह छोटे छोटे में टुकड़ों में कर लेके साइड में रख लीजिए। अब अब अपन एक बाउल को चढ़ा के स्टोव के ऊपर इसमें डालते हैं अपना भिगा हुआ इमली। इमली पानी के साथ डाल दीजिए। डालकर अब अपन उसमें ऐड करते हैं ऐसा हंड्रेड ग्राम्स इमली है ना, हंड्रेड ग्राम्स गुड़। गुड़ को भी ऐड करके इस टेस्ट के मुताबिक का नमक यहाँ पे ही ऐड करते हैं। तो देखिए नमक भी इसी वक्त ऐड कर लेके ये बॉयल हुए तक अपन बॉयल होना और ये जो जागरी है ना वो भी मेल्ट हो जाना है। वो मेल्ट हुए तक अपन इसको पका लेना है। अच्छा सा पकने के लिए साइड में रख दीजिए। दूसरे चूल्हे पे अपन एक कढ़ाई को चढ़ाकर उसमें डालते हैं हंड्रेड ग्राम्स ऑयल। अपन मेजर कर चुके हैं ना, उसी तेल को लीजिए। लिए बाद उस तेल को अच्छा सा गर्म हुए बाद अपन जो छोटे छोटे पीसेस कट कर लिए थे ना अदरक के, वो अदरक को अच्छा से मीडियम फ्लेम पे रख के अपन गोल्डन ब्राउन कलर आए तक अपन इसको तल लेना है, फ्राई कर लेना है इसको। देखिए थोड़ा सा ब्राउन आ चुका है। इसी वक्त अपन इसमें ऐड करते हैं 10 से 15 लहसुन के कलियाँ। उसको भी अच्छा सा मिला के पूरा अच्छा सा गोल्डन ब्राउन हुए तक अपन इसको फ्राई कर लेना है। ये मीडियम फ्लेम पे करने से अंदर कच्चा नहीं जैसा पूरा अच्छा इवन होने कुक होता है अपना अदरक, इसलिए मीडियम फ्लेम पे, हाई फ्लेम पे मत रखिए, लो मीडियम फ्लेम पे रख। और हंड्रेड ग्राम्स ऑफ सूखे लाल मिर्चा, इसको भी पूरा डाल लेके इसका अच्छा सा इसको भी तल लेना है। ये तेल में अच्छा सा तल लेना है। देखिए इस तरह से नीचे ऊपर करते हुए अपन इवन होने, अपन नीचे ऊपर करने से इवनली तल ले जाता है। देखिए इस तरफ का टैमरिंड का जो अपन रखे थे ना वो पूरा गल चुक के एक बॉयल आया है आया है। उसी इसी वक्त उसको स्टव को बंद कर दीजिए। बंद कर दे के देखिए इस तरफ अपने सूखे लाल मिर्चा में अच्छा से फ्राई हो चुके हैं। इसी वक्त अपन इसमें ऐड करते हैं अपन जो टैमरिंड का पका लिए थे ना वो पूरे पानी के साथ इसमें पूरा डाल दीजिए। डालकर अब अपन थोड़े ingredients इसमें ऐड करना है। देखिए पूरा एक बार अच्छा सा मिक्स कर लीजिए।
अच्छा सा मिक्स कर लिए बाद अपन इसमें ऐड करते हैं मेथी पाउडर और ज़ीरा पाउडर और धनिया पाउडर डाल के अच्छा से मिक्स कर लीजिए। मिक्स कर लेके ये पूरे ingredients डाले बाद एक टू थ्री मिनट्स साथे कर लिए तो एनफ है अपने को। पूरा एकदम अच्छा से टू थ्री मिनट्स पका लेके अपन इसको स्टव को बंद कर दे के पूरा कूल होने के लिए छोड़ देना है। पूरा एकदम कूल होना है, गरम गरम पे अपन मिक्सी नहीं कर सकते, इसलिए पूरा कूल हुए तक अपन इसको वेट करना है। पूरा कूलिंग पॉइंट पे आ जाना है। देख लीजिए अपना पूरा एकदम कूल हो गया है, मीन्स पूरा ठंडा हो चुका है। इसी स्टेज पे अपन एक मिक्सी जार को लेके अपन इसमें पूरा सा दाल देकर, अगर थोड़ा है तो, अगर ज़्यादा बना रहे तो थोड़ा थोड़ा डाल लीजिए, अगर नहीं पूरा मिक्सी जार में आ जाता बोलते तो एक सम पूरा सा दाल लेकर अपन अच्छा सा नरम चटनी के जैसा पीस लेना है। देख लीजिए अगर आप लोग को पानी कम होके नहीं पीसे जा रहा तो दूसरी तरफ एक बाउल में गरम पानी को रख लेके गरम करके ठंडा कर लेना है। ठंडा कर लेके वो पानी को ऐड करते हुए अपने चटनी को ग्राइंड कर लेना है। देख लीजिए इस तरह अपना चटनी बनके तैयार हो गया है। इसी स्टेज पर अपन इसको अच्छा सा पूरा मिक्स कर लेके एक कांच के बाउल में, कांच के जार में निकाल लीजिए। आप लोग इसको ये कांच के जार में बाहर रखे, पूरा कूल हो जाना है। ये बाहर वन मंथ के लिए स्टोर कर सकते हैं। अगर आप लोग फ्रीज़र में रख रहे तो सिक्स मंथ्स के लिए आराम से चटनी को सर्व स्टोर कर लेके अपन नाश्तों के साथ एंजॉय कर सकते हैं। देख लीजिए इसे पूरा सा अच्छा सा इसमें डाल लीजिए। देख लीजिए अपना अदरक की चटनी बन के तैयार हो गया है। एकदम बढ़िया रहता है। आप लोग ज़रूर एक बार ट्राई कीजिए। अगर ये वीडियो आप लोग को पसंद आए तो लाइक करो, फ्रेंड्स को, रिलेटिव्स को शेयर करो। क्विक इजी टेस्टी रेसिपीज़ के लिए हमारे channel को Subscribe करो। अगले वीडियो से फिर भी मिलते हैं। Thanks for watching. Bye.